मैं ऐसे निर्दलिय, इंडिपेंडन और जनता के हित में काम करने वाली अपने शेत्र में, अपने महाराश्टर के हित में मैं इस विपक्ष का नो कॉन्फिडेंट मोशन जो लाया इसका विरोध करती हूँ और हमारे आज सुबह से जबचे डिबेज चुरू हुई है बारा बज़े से, जबचे अगर हमने देखा तो विपक्ष अगर बात कर रही है ये नो कॉन्फिडेंट मोशन लाया ही इसके लिए गया था कि महिलाओं पे होते हुए अत्याचार जो हुए है मनीपूर में जो अत्याचार हुआ है उसके विरोध में उसके ऊपर चर्चा होनी चाहिए करके ये अव विश्वास प्रस्ताव ये सधन में लाया गया है हम महिला हैं ये पार्लिमेंट में बैठी हुई हम महिला, मा, फिर सांसद है जब ये सदन में हम बैट कर देखने हैं सुबह से देख रही हूँ विपक्ष ने जितने ने भी इस पे कहा है सिरिफ मोदी जी is the only target और महिलाओं पे कहीं पर भी सानुबूती और महिलाओं के फेवर में एक भी शब्द ये विपक्ष का मुझे सुनाई नहीं दिया ये सदन म में पार्लमेंट में जब भी बोल रहे हैं मनीपूर में जो अत्याचार हमारी महिलाओं पे हुआ है वो अत्तीशे सबसे खराब जो ये हुआ है मनीपूर में उसका सभी ने निशेद करना चाहिए हम महिलाएं पुरुष हमारे भाई ये पार्लमेंट में जितने लोग प्रेजन करते हैं सभी ने इसका निशेद किया है पर विपक्ष को मेरा एक प्रश्ण है चार तारिक को हुई हुई घटना को जुलाई इनके purposely वो वीडियो को वाईरल करते हैं और हमें जब पत्रकार आके वो वीडियो दिखाते हैं Madam you know about this video what is happening in Manipur. Please give us some bite or some view of yours. I said which video? What happened in Manipur? It happened only in 4th. 4th में को हुई घटना को जुलाई में जब पार्लमेंट होता है एक दिन पहले पत्रकार आके वो न्यूस वीडियो हम लोगों को दिखाता है. मैं मांग करती हूँ हमारी सरकार से कि जिसने भी ये purposely वीडियो वाईरल किये और समाज में महिलाओं को इस सभागर में लाकर उनकी बदनामी करने का जो काम विपक्ष ने किया है इसके उपर चवकशी होकर इस पर जांच होनी चाहिए और उनको सजा मिलनी चाहिए सर. जितना जिसने किया हुआ कृत है जो जितना जिम्मेदार वो है समाज में इस तरीके से महिलाओं पर हुई अत्याचार को खुले हां. मीडिया में लाकर शोशल मीडिया में प्रचार-प्रसार करने का जिनोंने काम किया उसका हम लोगोंने निशेद इस पार्लमेंट से करना चाहिए आज इस विपक्ष में इन लोगोंने लाई हुई NO Confident Motion को आज इनको एक प्रशन है इनके यहाँ पर एक भी विपक्ष में बैठी हुई महिला सुनने के लिए ये नहीं है कि जो सत्ता में बैठी है कि वो सरकार इनके बारे में महिलाओं के बारे में कितनी सीरियस है अगर ये सीरियस है सर लास्ट वीक राजेस्तान में हुई हुई घटना के बारे में एक भी विपक्ष ने उसका उलेख नहीं किया सर। जब एक महिला के साथ नाबालिक के साथ में अत्याचार होता है उसका रेप किया जाता है इतनी बुरी तरीके से और कोईले में डाल कर उसकी आखरी सांस निकलने तक उसे जलाया जाता है और फिर जो बचता है उसे पानी मे बाया जाता है, सर मेरा प्रशन है इस विपक्ष को कि महिलाओं की इस्तमाल आप राजनिती के लिए किया जा रहा है, महिलाओं को राजनिती का रोटिया बना कर उसमें सेखा जाने का इस्तमाल हमारी महिलाओं के नाम पर किया जा रहा है, विपक्ष से ये प्रशन मेरा है कि अगर मनीपूर की महिला हैं हमारे देश में रहने वाली हर महिला हमारे लिए हमारा मान, सम्मान, हमारा गर्व है क्योंकि हम भी वो महिला हैं मैं विपक्स से पूछती हूँ कि अगर मनीपूर की महिला आपको इतनी महत्वपूर्ण रखती हैं तो 4 में को आपका डेलिकेशन वहां क्यों नहीं जाता तीन महिने के बाद पारलमेंट चुरू होने के बाद आपके विपक्ष का पारलमेंट का पूरी टीम बना कर आप वहां जाकर चौकशी के लिए क्या दिखाना चाहते हैं फोटो खीचने के लिए वीडियो बनाने के लिए उसकी मां के रोना दिखाने के लिए मैं पूछती हूँ कि राजेस्थान में जहां पर विपक्ष की सरकार है जब एक लड़की के साथ इतनी बुरी तरिये के से वहवार होता है अत्याचार होता है तो विपक्ष का की घटना पे विपक्ष मौन क्यों है बंगला में हुई हुई बंगलादेश में सोगत का का वी कॉल यू गूगल अंकल इफ टुड़े वी गो अन गूगल एन वी सर्च अन गूगल कि सबचे ज्यादा अत्याचार महिलाओं पे का है तो गोर हो गया सर इस वेरी सर लास्ट लास्ट सर हमारे आज MP हमारे कलीग ने महाराश्टर से श्रीकान जी ने हनुमान चालीसा इधर पठन करके दिखाया हमारे महाराश्टर में भी स्टी महामंडल में काम करने वाली महिला हैं मैं सांसद नहीं सांसद एक तरफ पर महिला होने के नाते जब मैंने सिर जेल में और दो दिन लॉक अप में रखा था, पर आज मोधी जी की सरकार है, ये पारलामेन में ऐसा अत्याचार कोई किसी पे करेगा नहीं, और स्टी महामंडल की महिला है, जब अपने हक के लिए डॉक्टर बाबा साहिब अंबेटकर ने हमें लड़ना सिखाया है, अपने ह विपक्ष कहां गया था, तब ये विपक्ष ने मोहन धारन क्यों किया था, ये चीजें भी इनको उत्तर देना चाहिए, सिर्फ मनीपूर, महिलाएं, महिलाओं पे अत्याचार, महिलाओं पे होने वाली पीडा, ये इनका विशे नहीं, सिर्फ मोधी जी का नाम है, तो इन इनको विरोध करना है, यही इनका अजन्डा बनाा है, ये क्या नारा दे रहे? सर वान सेकेंड यह क्या नारा दे रहें इंडिया यह क्या नारा दे रहें इंडिया यह क्या नारा दे रहें इंडिया इंडिया नहीं मोदी जी को यह पार्लेमेंट हाउस में ऐसे प्राइम मिनिस्टर लाई है आज भी इंडिया मोदी जी के साथ है यह विपक्स को मौन धार किस विज़े पे रखा है इनको उत्तर देना ही पड़ेगा ये मेरा प्रश्न विपक्ष को है वजीत नहीं कहती हूं सर माइलाओं का इस्तमाल राजनीती रोटियां सेखने के लिए नहीं है माइलाओं का सम्मान करना सीखे विपक्ष के लोग